Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अध्याय वन, पद सूरदास जी के द्वारा लिखे गए हिंदी कक्षा दसवीं। तो इसमें मैं आप लोगों को पद पढ़कर नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि पद तो आप लोग भी पढ़ सकते हैं। हम लोगों को टाइम वेस्ट नहीं करना है, वीडियो को जितनी छोटी हो सके उतनी अच्छी है। तो मैं बस आप लोगों को भावार्थ बताऊँगा इसका और इसकी व्याख्या बताऊँगा। तो सबसे पहले पहला पद में क्या बताया गया देखिए, गोपियाँ व्यंग करते हुए उद्धव से कहती हैं। अब गोपियाँ कौन? जो कि श्री कृष्ण जी की गोपियाँ थी। और उद्धव कौन? उद्धव को श्री कृष्ण जी ने भेजा है गोपियों के पास योग का संदेश देने के लिए। अब योग का संदेश क्या है वो आगे भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। गोपियाँ व्यंग करते हुए उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, तुम तो बहुत भाग्यवान हो जो अभी तक श्री कृष्ण के साथ रहते हुए भी उनके प्रेम के बंधन में नहीं जुड़े हो और उनके प्रेम के बंधन से अछूत हो, और ना ही तुम्हारे मन में श्री कृष्ण के प्रति प्रेम भाव उत्पन्न हुआ है। वो बोल रही है उद्धव को कि उद्धव तुम बहुत ही भाग्यशाली हो जो कि श्री कृष्ण के साथ रहते हो, लेकिन तुम्हें उनसे प्रेम नहीं हुआ, तुम उनके प्रेम के बंधन में नहीं बंधे हो। उसकी तुलना जो है उद्धव की तुलना कर रही हैं गोपियाँ किससे? कमल के पत्ते से और तेल के गागर से। अब कैसे तरीके से कर रही हैं देखिए, जिस प्रकार कमल के पत्ते हमेशा जल में ही रहते हैं, लेकिन उन पर जल के कारण कोई दाग दिखाई नहीं देता, अर्थात वे जल के प्रभाव से निर्लिप्त होते हैं। इसमें यह बताया है कि वो जल के अंदर ही रहते हैं, लेकिन उनका जो जल है वो जल मतलब उनका जो एक कम, कमल का पत्ता है वो जल के अंदर रहता है, उस है तो जल के अंदर, लेकिन जो जल है वो उसके ऊपर एक बार भी टिक नहीं पाता है, वो उसके ऊपर हट जाता है। उसी तरीके से बताया गया है कि जो श्री कृष्ण के साथ वो रहता है, श्री कृष्ण को जल बताया गया है और जो कमल है वो उद्धव को बताया गया है कि उद्धव के साथ तो रहता है, कि श्री कृष्ण के साथ उद्धव रहता है लेकिन वो उनसे जुड़ा हुआ नहीं है, उनसे मतलब उनके साथ रहता है लेकिन उनसे प्रेम नहीं है उद्धव को। और बताया कि उन्हें मतलब दूसरा जो उनके कंपेयर किया गया है उद्धव को किससे किया गया है, उस उद्धव के ऊपर व्यंग किया है गोपियों ने, वो किया है मटकी से। अब मटकी से किस तरीके किया गया, तेल से भरी हुई मटकी जो है वो पानी के मध्य में रहने पर भी उसमें रखा हुआ जो तेल है पानी के प्रभाव से अप्रभावित रहता है। अब वो देखिए पानी के जो मट, वो जो तेल की मटकी, मटकी के अंदर तेल है वो रखी हुई है कहाँ पे, जो मटकी तेल की है वो रखी हुई है पानी के अंदर, लेकिन पानी से वो अप्रभावित रहता है वो तेल। आगे वे कहती हैं कि तुमने प्रेम रूपी नदी में कभी पांव भी नहीं डुबोया और ना ही तुम्हारी दृष्टि कृष्ण के रूप सौंदर्य पर मुग्ध हुई। इसमें यह बताया गया है कि गोपियों के द्वारा कि जो प्रेम रूपी नदी है, जो मतलब जिस तरीके से प्रेम करते हैं गोपियाँ श्री कृष्ण को, वैसे उद्धव ने कभी प्रेम किया ही नहीं श्री कृष्ण से। हम तो भोली भाली अबलाएं हैं। अब गोपियां अपने आप के लिए बता रही हैं कि गोपियां खुद कह रही हैं कि हम तो भोली भाली अबलाएं हैं।
और इसमें ये बताया गया है कि जो उद्धव है उन्होंने जो श्री कृष्ण की जो सुंदरता है, जो उनका जितने सुंदर दिखते हैं उनके ऊपर कभी ध्यान ही नहीं दिया। और फिर कहती हैं गोपियाँ कि हम तो भोली भाली अबलाएँ हैं, हम तो हम तुम्हारी तरह कोई ज्ञान नहीं है, हमें तो कोई ज्ञान नहीं है। मतलब वो बता रही हैं कि हम तो अबला अबला हैं, हमें कोई ज्ञान नहीं है तुम्हारी तरह। जिस प्रकार चींटियाँ गुड़ से चिपक जाती हैं उसी प्रकार हम लोग श्री कृष्ण के प्रेम में उलझे हुए हैं। मतलब बता रही हैं जैसे चींटी होती है वो गुड़ जो होता है उसके पास जाके गुड़ लेना चाहती है लेकिन उसी में चिपट कर रह जाती है, उसी तरीके से ये लिपट चुकी हैं, चिपट मतलब उलझ चुकी हैं श्री कृष्ण के प्यार में। अभी पहला पद तो पूरा मैंने आप लोगों को बता दिया है, आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब यहाँ पे पिक्चर जो दी हुई है इसे भी देख लीजिए आप लोग, ये सारी गोपियाँ हैं और ये जो आप लोगों को दिख रहे हैं ये हैं उद्धव। दूसरा पद देख लेते हैं, इसे भी आप लोग रीड कर सकते हैं, नहीं तो वीडियो के बाद पढ़ लीजिएगा। देखिए दूसरे पद में ये कहा गया है कि गोपियाँ उद्धव से कहती हैं कि हमारे मन की अभिलाषाएँ हमारे मन में ही रह गई, मतलब जो उनकी मन की जो इच्छा थी वो उनके मन में ही रह गई है, क्योंकि हम श्री कृष्ण से ये कह नहीं पाई कि हमें उनसे प्रेम था। मतलब जब श्री कृष्ण उनके पास रहते तब वो उन्होंने श्री कृष्ण को बताया नहीं कि गोपियाँ उनको प्यार करती हैं। हे उद्धव, अब तुम ही बताओ हम अपनी समस्या किसे जाकर बताएं। मतलब वो बता रही हैं कि जो उनकी परेशानी है वो किसे जाकर कहें। अब वो अब तक उनके आने की आशा ही हमारे जीने का आधार थी, उसी आशा में उधर उधर चलते तन मन के दुखों को सहन किया था। वो बता रही हैं कि अब तक हम लोग वो लोग इसीलिए जी रही थी गोपियाँ कि श्री कृष्ण आएंगे और हमारे सारे दुख दूर हो जाएंगे, इसीलिए सारी समस्या जो आ रही थी उनके ऊपर उसको वो लोग झेल रही थी। अब उनके द्वारा भेजे गए जोग अर्थात योग के संदेश को सुनकर हम विरह की ज्वाला में जल रही है। विरह मतलब वो प्रेम ही, अपना जो प्रेम जिससे प्रेम करती है श्री कृष्ण से, उससे उनसे दूर है, इसलिए उसी की जो ज्वाला है, उसी की जो ज्वाला है मतलब मीन्स आग है, उसमें जल रही है वो। क्योंकि श्री कृष्ण तो योग का संदेश भेज दिया, योग मतलब कि भगवान की जो है भक्ति करो उस तरीके से। हम जहाँ से भी श्री कृष्ण के विरह की ज्वाला से अपनी रक्षा करने के लिए सहारा चाह रही थी, उधर से हमें योग की धारा बहती चली आ रही है। इसमें ये बताया है कि जहाँ जहाँ जो गोपियाँ हैं वो चाह रही थी कि श्री कृष्ण की <clears throat> सॉरी जो ज्वाला है उनके मतलब जो आग लगी है ना वो आग ही मान लेती है ज्वाला को, तो जो उनसे बिछड़ने की जो ज्वाला है उनके मन में, उससे जहाँ जहाँ उन्होंने उसका रास्ता ढूंढना चाहा वहाँ वहाँ उन्हें योग की बारे में लोगों ने कहा योग करो। जैसे अब उन्होंने श्री कृष्ण के लिए इंतज़ार कर रही थी इतने सालों से, लेकिन श्री कृष्ण ने संदेश दे दिया उद्धव के हाथों की योग करने के लिए, कि गोपियों को बता दो योग करने के लिए।
सूरदास गोपियों के माध्यम से कह रहे हैं, अब जब श्री कृष्ण ने ही सभी मर्यादाओं का त्याग कर दिया तो भल भला हम धैर्य कर, कर धारण कैसे कर सकते हैं। मतलब अब जो लिखी तो सूरदास के द्वारा गई है ना, ये जो पद है वो सूरदास के द्वारा लिखे गए हैं। तो सूरदास गोपियों के माध्यम से बता रहे हैं कि अब जब श्री कृष्ण जो है उन्होंने सभी मर्यादाओं का त्याग कर दिया है तो भला हम धैर्य धारण कैसे कर सकते हैं। उन्होंने सारी मर्यादाओं का त्याग कर दिया तो हम तो, वो तो भगवान है और हम तो मनुष्य, हम कैसे धैर्य रख सकते हैं। तीसरा पद देखते हैं। इस तीसरे पद में गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हमारे श्री कृष्ण तो हमारे लिए हरिल पक्षी की लकड़ी के समान है। अब श्री कृष्ण को ये किससे कंपेयर करिए, हरिल पक्षी की लकड़ी के समान। अब हरिल पक्षी एक पक्षी होता है जो कि क्या, जो ज़मीन है ना उसके ऊपर कभी उतरता नहीं है। वो उतरता है तो किस तरीके से करता है कि अपने पंजों में लकड़ी पकड़कर उसके ऊपर उतरता है। मतलब पंजों में लकड़ी पकड़ लेगा और उसके बाद धरती पे मतलब ज़मीन पे अपने जो लकड़ी है उसे टिकाएगा, अपने पंजे नहीं टिकाता है वो लकड़ी पे, वो धरती पे सॉरी। जिस प्रकार हरिल पक्षी अपने पैरों में दबाई लकड़ी को नहीं छोड़ता, उसी प्रकार हमने भी मन वचन और कर्म से श्री कृष्ण के दृढ़तापूर्ण हृदय में बसा लिया है। मतलब वो बता रही है कि उन्होंने उसी प्रकार जैसे वो दोनों लकड़ी को वो नहीं छोड़ता है, लकड़ी से प्रेम करता है क्योंकि लकड़ी पे धरती पे उतरना नहीं चाहता है, इसलिए लकड़ी से प्रेम करता है वो जिस तरीके से पक्षी, उसी तरीके से ये बता रही है कि और श्री कृष्ण से इतना प्रेम करती है कि जैसे वो पकड़ लेता है उसे जकड़ लेता है, उसी तरीके से ये श्री कृष्ण के प्यार में मतलब इनके मन में पूरा हृदय में बस गया है श्री कृष्ण के प्रति प्यार। हम तो जागते सोते सपने में और दिन में रात सब जगह काना काना रटती रहती हैं। बता रही हैं कि हमेशा वो काना काना बोलती रहती हैं। हमें तो योग का नाम सुनते ही ऐसा लगता है जैसे मुंह में कड़वी ककड़ी चली गई हो। योग सुनते ही उन्हें लगता है कि मुंह में कुछ कड़वाहट आ गई हो, उन्हें पसंद नहीं है योग। योग रूपी जिस बीमारी को तुम हमारे लिए लाए हो उसे ना तो हमने पहले कभी देखा है, ना उसके बारे में सुना, ना इसका कभी व्यवहार करके देखा। सूरदास गोपियों के माध्यम से कहते हैं कि इस योग को तो तुम उन्हीं को जाकर सौंप दो जिनका मन चक्री के समान चंचल है। वो बता रहे हैं कि जो योग का संदेश लाया है उद्धव, उसे उसके बारे में ना उन्होंने कभी देखा है, उसे ना उसके बारे में कभी सुना है, ना उसके करके देखा है। और बता रही हैं कि जो जिनका मन जो है चक्री के समान चंचल है उन्हें जाके ये योग का संदेश, योग का संदेश जो है वो सौंप दो, क्योंकि हमारा मन जो है वो स्थिर है, वह तो सदैव श्री कृष्ण के प्रेम में ही रमा रहता है। वो बता रहे हैं कि उनका जो मन है, अब योग करते क्यों है हम लोग, मेडिटेशन करते क्यों हैं, जिससे हमारा जो मन है वो स्थिर रहे। मन स्थिर, वो बता रही हैं कि उनका मन तो पहले से ही स्थिर है, तो उन्हें सौंप दो जिनका मन चंचल है। ये बताया गया है इस तीसरे पद में। चौथा और आखिरी पद देख लेते हैं।
गोपियाँ उद्धव से कहती हैं कि हम तुम्हारी बातें सुनकर ही कृष्ण के मंतव्य को समझ ले गए थे। वो बता रहे हैं कि उन उद्धव की बातें सुनते ही श्री कृष्ण का जो मंतव्य था उसे समझ गई थी। गोपियाँ व्यंगपूर्ण उद्धव से कहती हैं कि श्री कृष्ण पहले से ही बहुत चतुर चालाक थे। अब गोपियाँ व्यंग कर रही हैं, व्यंग मतलब एक तरीके से मजाक उद्धव के साथ, कि वो पहले से ही जानती हैं कि श्री कृष्ण पहले से ही बहुत ही चतुर और चालाक थे और अब तो उन्होंने मथुरा पहुंचकर राजनीति शास्त्र पढ़ लिया है, राजनीति के बारे में शास्त्र पढ़ लिया है, तो अब वो और भी बुद्धिमान हो गए होंगे, ये बता रही हैं वो उद्धव को, जो उन्होंने तुम्हारे द्वारा योग का संदेश भेजा है। अब बता रही हैं कि वो पहले से ही चालाक थे, अब तो उन्होंने राजनीति का शास्त्र भी पढ़ लिया है मथुरा में, तो अब वो और भी बुद्धिमान हो गए, इसीलिए उन्होंने योग का संदेश भेजा है। ये उद्धव, पहले के लोग बहुत भले थे। वो बता रही हैं उद्धव को कि पहले के जो लोग थे वो बहुत भले थे, जो कि दूसरों की भलाई करने में मतलब दूर दूर से दौड़े चले आते थे। अब श्री कृष्ण बदल गए हैं। वो ये बता रही हैं कि श्री कृष्ण जो है बदल चुके हैं। गोपियाँ कहती हैं कि वो मथुरा जाते समय हमारा मन अपने साथ ले गए थे, अब हमें वो हमारा जो मन है वो वापस चाहिए। जब वो गए थे तो उनका मन भी नहीं लग रहा, तो इसीलिए वो बता रही है कि उनका मन साथ में ले गए थे, वो मन उन्हें वापस चाहिए। वे तो दूसरों को अन्याय से बचाते हैं, फिर हमारे लिए योग का संदेश भेजकर हम पर अन्याय क्यों कर रहे हैं। वो बता रही हैं कि जो श्री कृष्ण है वो लोगों को अन्याय से बचाते हैं, उन पर अन्याय नहीं होने देते, तो हमें योग का संदेश भेजकर हम पर अन्याय क्यों कर रहे हैं। सूरदास के शब्दों में गोपियों ने कहती हैं कि हे उद्धव, राजधर्म तो यही कहता है कि प्रजा के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। अब देखिए सूरदास के जो शब्द हैं उनके द्वारा गोपियां कह रही हैं कि राजधर्म जो है, राजधर्म यानी राजा का धर्म, ये बताता है कि जो प्रजा है उसकी, उसके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। लेकिन जो श्री कृष्ण है उन्होंने तो योग का संदेश भेज कर अन्याय कर दिया इनके ऊपर, ये बता रही हैं गोपियां। और ना ही प्रजा को सताना चाहिए, इसलिए कृष्ण को योग का संदेश वापस लेकर स्वयं दर्शन के लिए आना चाहिए। तो ये बता रही हैं कि अब इसलिए श्री कृष्ण को राजधर्म निभाना चाहिए, जो योग का संदेश है उसे वापस लेना चाहिए और उनको गोपियों से मिलने आना चाहिए। आई होप ये चौथा वाला जो पथ है ये भी आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। एक बार एनसीईआरटी ज़रूर पढ़ लीजिएगा और उसके बाद जो आप लोग एग्जाम देने जाएंगे तो ये सारे जो पद हैं आप लोगों को अच्छे से समझ आ चुके हैं। एग्जाम में सारे क्वेश्चन तो आप लोग अच्छे से कर देंगे। Thank you very much. इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आने वाले सभी वीडियोस।